हाई दोस्तो मैं कापिन भावी स्वागत करता हूँ आप सबके अपने चानल ता स्ट्रगलर पर आज हम बात करेंगे इंट्रोडक्षन के उपर क्योंकि कल ही मैं अपनी ऐसा कमेंट सेक्षन चेक कर रहा था तो उसमें एक क्वेशन आया था कि इंट्रोडक्षन मतलब क्या हो आज मैं आप लोग को यही बताऊंगा कि प्रोफाइल क्या होती है और इंट्रोडक्षन क्या होता है जैसे आप सही से अपनी प्रोफाइल शेयर कर सको कास्टिंग डिरेक्टर को अगर कास्टिंग डिरेक्टर को शेयर करना है तो उसका एक सिंपल सा तरीका है जानिए बॉलीवूड और फिल्म इंडेस्री से रिलेटे हर इक बात रोल कामरा आक्शन तो जादर समय नहीं लूँगा आपका क्योंकि आज हमाई घर के पगल चल रहा है काम तो बहुत जादा आवाज भी आएगी इसलिए मैं चाहता हूँ कि जल्दी से ये बात अपनी रखो और बात आप लोग को समझाओं औके सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ कि profile मतलब क्या होता है profile मतलब आपने अभी तक कितने काम किये हैं लोग जैसे custom director आपने profile शेयर कर दो Profile मतलब होता अपनी 2-3 picture share कर दो और साथ ही साथ, अभी तक आपने जितने भी प्रोजेक्ट में काम किया है उसका एक link उनको दे दो कि हाँ मैंने in you project में काम किया या उनको ऐसा text में पताओ मैंने in you project में काम किया अगर वो बात में मांगे कि अगर आप अपनी एक वीडियो शेयर कर दो जिस प्रोजेक्ट में आपने काम किया है तो आप उसका एक लिंक शेयर करो या अगर वो वीडियो आपके पास है तो वो वीडियो शेयर कर दो simple सा process है और कुछ नहीं करना है ठीक चलिए बात करते हैं इंटोड़क्शन के बारे में इंटोड़क्शन में मैं बहुत सारी वीडियो बता है बट इंटोड़क्शन के एक मैंने normal बता देता हूं जिसमें सिर्फ आप अपने खड़े होके सौरी अपने खड़े होके सिर्फ name, age, height location कहां से हो और अभी कहां पे रहते हो और work experience अगर fresher हो तो बिना डरे बोलो कि हाँ मैं fresher हूँ बस जो confidence हो का आपके अंदर वही दिखना चाहिए कि हाँ मैं fresher हूँ और साथ मैं अपनी hobbies बताओ और बस इसके लावा कुछ नहीं mobile number देखे आप अपनी ये introduction इंको share कर दो इतना ही करना रहे है अगर आप अपनी introduction share कर रहे हो ठीक एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ अगर आप अपनी introduction video share कर रहे हो तो उसमें करना क्या है जैसे याप ये वीडियो देख रहे हो मेरी ना अभी आप अपने phone में देख रहे हो तो यहाँ पर नीचे देख लेना यहाँ पर आप अपना नाम और नाम के साथ mobile number लिख दोगे ना तो मज़ा आजाएगी मज़ा क्यों आएगी क्योंकि इसलिए कभी भी आप अपनी profile या introduction video share करते हो तो उसमें आप अपना mobile number और नाम ज़रूर लिखना क्योंकि बहुत सारे casting director होते हैं डाउनलोड कर लेते हैं तो उसके बाद कभी वो अगर ऐसे अंदाजा gallery में चेक कर रहे होते हैं उनको कोई character समझ में नहीं आ रहा है या कभी वो ऐसे देख रहे हैं हाँ मेरे पास कितने character उसमें आपका सकल दिख गया उनको लग गया कि ये character कहीं न कहीं जा रहा है तो फिर वो कैसे search करेंगे आपको आपका नाम और नमबर वहीं मिल जाएगा न तो वो direct आपको call कर लेंगे ये बहुत ही tricky और बहुत ही अंदर की बाद में बता रहा हूँ ये मैंने खुद देखा है समझा है तभी मैं आपको बता हूँ मैं खुद यही करता हूँ मैं अपना नाम और नमबर लिख देता हूँ और हाँ आपनी जो picture शेयर करोगे जैसे दो से तीन picture जैसे मैं आपको यहाँ पर दिखा द रहा हूँ इसमें भी अपना नमबर और नाम लिख दिया करो एडिट कर दिया करो बाद में जैसे कभी वो गैलरी में आपके picture देख लें तो आपका number वो वही उसी picture से ही मिल जाए आपको कहीं आपको search करना ना पड़े क्योंकि बहुत सारे whatsapp group अगर आप join कियोगे देखे होगे तो उसमें क्या होता वो लोग photo share करते हैं भाई इसका number है किसी के पास क्या नाम है इनका तो यह होता है तो यह होने की नौबती ही ना दो आप लोग को अच्छे से समझ में आगे को introduction गया होता है और profile गया होता है profile मतलब आपने अभी तक कितने काम किये हैं simple सा process वही और कुछ नहीं होता profile का मतलब बहुत सारे क्योंकि मुझे भी starting में नहीं पता था मैं भी एक बार गया था किसी casting director के पास उन्होंने कहा कि अपने profile शेयर कर दो तो मैं का profile मतलब सार introduction गया आप profile नहीं पता तरह को तो मैं का सार आज तक तक मैंने introduction शेयर किया profile के नाम पे तो फिर उन्होंने मेरे को बैठा के समझाए कि देखो अगर profile मांगी जा रही है तो तो तुमने अभी तक जितने मैं का सर मैं fresher हूँ तो वही उन्होंने कहा कि जितने काम अपने किये हैं भी तक वो सारे काम की एक list बना और लिखो टेक्स्ट में और मेरे को share करो या link share करो तो मैं का सर अभी तो अभी तो कोई बात नहीं आप अपना introduction share करो साथी साथ अपने 2-3 monologue share करो अलग-अलग variation में कोई किसी में negative बनो किसी में rich look character दिखो किसी में गरीब बनो जितना भी आपके पास है खेलने के लिए उतना खेलो उसमें आ तो मैं का ओके तो फिर मैंने अपना introduction को share किया with monologues इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ आपने कम से कम 5-6 monologue prepare करके रखो जो आपके वो हथिहार होंगे वही चीज़ है जिससे आपको आगे काम मिला कि कि अभी आप fresher हो मैं ये fresher के लिए बोल रहा हूँ अगर आप fresher हो तो अपने 5-6 monologue बना के रखो और अगर आप experience हो तो आपके पास पहले से work experience है तो अपनी work experience वाली video share कर दो simple सा process है introduction और profile में यही मतलब होता है ओके अगर आप से कभी भी कोई कहे कि अपने profile दो और अगर आप fresher हो तो आप अपने monologue with introduction video share कर दो अगर आप से वो introduction मांग रहा है तो introduction वाली video share कर दो I hope आपको अच्छे से ये video समझ में आ गया होगा पूरा clear हो गया हो प्रोफाइल मतलब क्या होता है और introduction मतलब क्या होता है इसी तरीके का कोई भी doubt रहा है तो comment जरूर करते रहना और description में जो link दिया है www.justruggler.it वहाँ पे जरूर जाकर विजिट करना है बहुत ही bumper offer चल रहा है super discount चल रहा है क्योंकि जब आप विजिट करोगे website पे वहाँ पे आपको 7 days के लिए free audition update मिलेगा पर उसके बाद आपको छोटी सी amount पे करना पड़ेगा और वो भी 9090 रुपए में आपको daily audition मिलेगे बहुत ही अच्छा option है ऐसा मौंगा हाँ से निकल ले ना दो तुरन जो विजिट करो पहले 7 दिन चेक करो हाँ आपके लिए वहाँ requirement आ रही है उसके बाद आप तुरन तुसको subscription लो और daily audition दो जब तक audition दो के नहीं तब तक काम मिलेगा नहीं और आप लोग मेरे को follow करो Instagram पर क्योंकि मैं वहाँ पर आप लोग को यब मैं कोई audition देता रहता हूँ तो उसकी वीडियो बना के share करता रहता हूँ तो आप लोग को भी पता चलेगा कि झालर ॉब झालर ॉब और यत झाल справ झाल झाल óc